हेलो एवरीवन, सभी को नमस्ते। दोस्तों, आज की इस video में हम चुंबक के बारे में पढ़ने वाले हैं, चुंबक के गुणों के बारे में पढ़ने वाले हैं और इसके 10 से 11 गुण बताऊंगा मैं आपको और इसके प्रयोग के बारे में भी बताऊंगा। लेकिन पहले आपको ये बता देता हूं कि चुंबक हमने बचपन में सबने प्रयोग की है और लगभग ये वाला गेम तो लगभग सभी ने ही खेला है। और साथ में जो मिट्टी के अंदर जो बुरादा होता निकलता है, उस बुरादे को लगभग ऐसे सभी ने नचाया होगा। लेकिन आज की इस video में हम ऐसे मज़ेदार प्रयोगों के बारे में, इसके गुणों के बारे में जानने वाले हैं। तो video को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। फिर video को शुरू करते हैं। चुंबक के गुणों में जो पहला गुण आता है वो है चुंबक के दो ध्रुव होते हैं। मतलब ये जो चुंबक है इसके दो ध्रुव होते हैं, पहला उत्तरी ध्रुव जिसे नॉर्थ कहते हैं और दूसरा दक्षिणी ध्रुव जिसे साउथ यानी कि एस कहते हैं। चुंबक चाहे किसी भी शेप की हो, आकार की हो, प्रकार की हो, कोई मतलब नहीं होता, सिर्फ ये होता है कि उसके दो ही ध्रुव होते हैं, दो से ज़्यादा या कम ध्रुव नहीं होते, सिर्फ दो ध्रुव होते हैं। ये बात याद रखनी है अपने को। चुंबक का जो दूसरा गुण आता है वो है दो चुंबक के समान ध्रुवों को पास लाने पर ये एक दूसरे चुंबक को प्रतिकर्षित करते हैं, मतलब धक्का मारते हैं। मतलब समान ध्रुव, मतलब या तो दोनों एस हो या फिर दोनों एन हो। अगर ये एक दूसरे को हम पास लाएंगे तो ये एक दूसरे को प्रतिकर्षित करेंगे, मतलब धक्का मारेंगे। इस तरीके से ये चिपकेंगे नहीं। अगर समान ध्रुव है तो एक दूसरे को धक्का मारने का प्रयास करेंगे, चिपकेंगे नहीं। बिल्कुल बलपूर्वक इसको चिपकाने पर भी ये दूर धकेलने का प्रयास करेंगे। सेम इसको अगर ऐसे ट्राई करते हैं तो ये भी इसको धक्का मारने का प्रयास करेगा। जैसे कि हमारे पास ये दूसरा चुंबक है, ये भी एक दूसरे को धक्का मार रहे हैं, तो ये समान ध्रुव है। चुंबक का जो तीसरा गुण आता है वो है दो चुंबक के असमान मतलब विपरीत ध्रुवों को पास लाने पर ये एक दूसरे चुंबक को आकर्षित करते हैं, मतलब चिपका लेते हैं। अब इसको प्रयोग के द्वारा समझते हैं। ये चुंबक है, इसके असमान मतलब असमान ध्रुव होने चाहिए। अगर एन इधर एस है तो इधर एन होना चाहिए, अगर इधर एस है तो इधर एन होना चाहिए। मतलब असमान ध्रुवों को अगर पास लाएंगे तो ये एक दूसरे को चिपका लेंगे, इस तरीके से ये चिपक जाएंगे। और ठीक इसी तरह ये चुंबक है हमारे पास, अगर हम इसको पास लाएंगे तो ये असमान ध्रुव है और ये आपस में चिपक जाएंगे। मतलब इसको पिछली बार ये धक्का मार रहे थे लेकिन इस बार ये चिपक रहे हैं, तो इसका मतलब ये है कि ये दोनों एक दूसरे के विपरीत ध्रुव हैं और आपस में चिपक रहे हैं। चुंबक का जो चौथा गुण आता है वो है जब किसी छड़ चुंबक को एक धागे से बांधकर स्वतंत्र रूप से लटकाया जाता है तो यह हमेशा उत्तर दक्षिण दिशा में ठहरता है। मतलब छड़ चुंबक का मतलब क्या हुआ, जो एक छड़ के रूप में हो इसे छड़ चुंबक कहते हैं। इसे अगर हम स्वतंत्रता पूर्वक एक धागे से बांधकर ऐसे लटकाते हैं तो यह हमेशा उत्तर दक्षिण दिशा में ही ठहरेगा। जैसे इस चुंबक को हमने बांध रखा है और अगर हम इसको ऐसे धागे से बांध कर ऐसे घुमा के छोड़ देवें तो ये हमेशा उत्तर और दक्षिण दिशा की तरफ मुंह करके ही रुकेगा। आखिरी के अंदर इसका जो स्टॉप होगा वो उत्तर दक्षिण दिशा में ही होगा। ये देखिए, चुंबक का जो पांचवा गुण आता है वो है चुंबक हमेशा लोहे से बनी वस्तुएं, जिसमें लोहा, कोबाल्ट और निकल, इससे जो बनी हुई वस्तुएं हैं इनको अपनी ओर आकर्षित करता है, जबकि अन्य वस्तुओं पर इसका कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। मतलब ये जो जितनी भी वस्तुएं हैं ये सब लोहा, कोबाल्ट और निकल से मिलकर बनी हुई वस्तुएं हैं और अगर इनके पास में अगर चुंबक ले जाऊंगा तो ये इनको चिपका लेगी। जितनी भी वस्तुएं हैं, ये पिन्स है, क्लिप्स है, स्क्रू वगैरह है, ये सब लोहे के बने हुए हैं, तो ये इसको आकर्षित करके अपनी तरफ चिपका लेती है। जैसे कई बार अपनी चाबी अगर पानी के हौद में या कहीं गिर जाती है तो अपन क्या करते हैं कि चुंबक के एक धागा बांध के उस पानी में डुबोते हैं तो वो इसको चिपका लेती है और चाबी बाहर आ जाती है। ये प्रयोग हमने सभी ने लगभग किया है। लेकिन कुछ वस्तुएं ऐसी होती हैं जिनको चुंबक अपनी ओर आकर्षित नहीं करती है, और वो कौन सी वस्तु होती है चलो बताते हैं। ये जितनी भी वस्तुएं हैं जिसमें जिंक है, प्लास्टिक है, एल्यूमिनियम है, स्टील है, तांबा है, प्लास्टिक वगैरह, ये सब क्या वस्तुएं हैं, अलोह धातुएं हैं और इनको किसी भी वस्तु को चुंबक अपनी ओर आकर्षित नहीं कर रहा। जैसे ये तांबे का तार है, ये एल्यूमिनियम की पत्ती है, ये स्टील है, इसको आकर्षित नहीं कर रहा है, ये प्लास्टिक है, ये सब वस्तुएं क्या है इनको आकर्षित नहीं करती, क्योंकि ये सिर्फ लोहे की वस्तुओं को ही आकर्षित करता है, अदर वस्तुओं को आकर्षित नहीं करता है। ये देखिए, चुंबक का जो छठा गुण आता है वो है जब चुंबक को दो भागों में तोड़ दिया जाता है। मतलब एक चुंबक है, अगर इसको हम दो भागों में तोड़ देते हैं तो इसका प्रत्येक भाग एक स्वतंत्र चुंबक बन जाता है और इस प्रत्येक भाग के भी दो ध्रुव होंगे, मतलब वह चुंबक अविभाज्य है। मतलब अगर इसके अपन हजार टुकड़े भी कर देंगे तो इसके प्रत्येक टुकड़े के दो ध्रुव हो जाएंगे और वो अपने आप में एक स्वतंत्र चुंबक होगा। इसको हम एक प्रयोग के द्वारा समझते हैं कि देखिए ये एक चुंबक है और ये इसके चिपक गई है। अगर हम इसके दो टुकड़े करते हैं, फिलहाल अभी इसके सिर्फ दो ही ध्रुव हैं, ये नॉर्थ और ये साउथ, अभी इसके दो ध्रुव है। अगर हम इसके टुकड़े कर देते हैं, मतलब अगर इसको आधा आधा काट देते हैं यहाँ से, तो सिर्फ एक ही ध्रुव बचना चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं होता। जैसे हम इस चुंबक को दो टुकड़े कर देते हैं, ये लीजिए, अभी हमने इसके दो टुकड़े कर दिए। तो इसका मतलब ये होना चाहिए कि ये सिर्फ एस बचा और ये सिर्फ एन बचा, लेकिन ऐसा संभव नहीं है। अगर हमने इसके दो टुकड़े किए तो ये एन है तो ये अपने आप एस बन जाएगा और ये एस है तो ये अपने आप एन मतलब नॉर्थ बन जाएगा और ये अपने आप में एक स्वतंत्र चुंबक बन गया। अगर हम इसके भी अगर दो टुकड़े करेंगे तो ये इसके भी एस और एन अलग-अलग बन जाएंगे और ये भी एक स्वतंत्र चुंबक बन जाएगा। और इस प्रकार चुंबक एक अविभाज्य है, मतलब इसको सिर्फ एक ध्रुव में नहीं बांटा जा सकता, इसके हमेशा दो ध्रुव ही रहेंगे। इसका जो अगला गुण आता है वो है सातवें नंबर का, जिसमें यह है कि जब किसी चुंबक को हथौड़े से पीटा जाता है या फिर आग में गर्म किया जाता है तो ये अपना चुंबकत्व खो देता है, मतलब ये कमज़ोर हो जाता है या फिर इसकी शक्तियाँ पूर्ण रूप से नष्ट हो जाएगी और ये चुंबक नहीं रहेगा। मतलब ये चुंबक है, अगर हम इसको हथौड़े से पीटते हैं और या फिर आग में डालते हैं तो ये अपनी शक्तियों को खो देता है, मतलब ये चुंबक रहेगा ही नहीं, फिर ये नॉर्मल एक अन्य जो वस्तुएं हैं उसकी तरह हो जाएगा। मतलब ये आकर्षण प्रतिकर्षण का गुण या तो कम हो जाएगा और या फिर नष्ट ही हो जाएगा। इसीलिए चुंबक को हथौड़े से पीटना भी नहीं चाहिए और ना ही इसको आग में गर्म करना चाहिए। अगला जो स्टेप है वो है चुंबक के ध्रुवों पर सबसे अधिक शक्ति होती है और मध्य में कम होती है। मतलब ये जो चुंबक है इसके जो ध्रुव है, मतलब ये वाले हिस्से, इन पर जो इसकी जो शक्ति है वो सबसे ज़्यादा होती है और मध्य में कम होती है। अब हम इस चीज़ को एक प्रयोग के माध्यम से समझते हैं। इस चुंबक को हम एक साइड में रख देते हैं और ये हमारे पास मिट्टी का जो बुरादा है, जो अपन ने बचपन में कलेक्ट करते थे, वही बुरादा है। ये मैंने भी एक इकट्ठा किया है। अब हम इसको इस पर बिखेर देते हैं थोड़ा-थोड़ा। ये दीजिए, देखिए ये हमने इसको बिखेर दिया है। अब हम इसके नीचे एक चुंबक रखते हैं, क्योंकि ये पेपर है तो पेपर में क्या है, चुंबकीय गुण पारदर्शी हो जाता है। अब हम इसको इसके नज़-, चुंबक के नज़दीक ले जाते हैं और देखिए क्या होता है। देखिए, क्योंकि चुंबक के जो ध्रुव हैं इस पर सबसे ज़्यादा ये बुरादा चिपका हुआ है, बल्कि मध्य में कम है, मध्य बिल्कुल खाली है इसका। तो इस प्रकार हम देख सकते हैं कि चुंबक की जो शक्ति है वो ध्रुवों पर सबसे ज़्यादा और मध्य में सबसे कम होती है। और इसी को हम एक प्रयोग के माध्यम से हमने समझा है।
चुंबक की properties में जो नवा गुण आता है वो चुंबक का उपयोग लोहे की वस्तुओं को पहचानने के लिए और खिलौनों में, स्पीकर में, विद्युत मोटर में, जनरेटर, दिशा सूचक और चिकित्सा के क्षेत्र में किया जाता है। मतलब जो चुंबक है उसका उपयोग लोहे की वस्तुओं को पहचानने में, मतलब कोई वस्तुएं अगर मिक्स में पड़ी है तो उसमें लोहे की वस्तुएं होगी, इसके चिपक जाएगी, और जो बिना लोहे की वह नहीं चिपकेगी। तो ये तीन वस्तुएं हैं वो लोहे की नहीं है इसलिए नहीं चिपकी, और बाकी ये लोहे की है इसलिए इसके ऊपर चिपक गई। तो ऐसे लोहे की वस्तुओं को पहचानने में भी इसका उपयोग होता है। ये जो विद्युत मोटर है इसमें इसका उपयोग होता है। इसके अलावा खिलौनों में भी होता है। साथ में ये जो माइक्रोफोन है इसमें भी छोटा सा चुंबक लगा हुआ है, इसी से इसकी आवाज़ कैच होती है। तो इस प्रकार हम नौ गुण पढ़ चुके हैं। अब अगला गुण आता है दसवें नंबर का। चुंबक का दसवें नंबर का जो गुण है वो है चुंबक का चुंबकत्व या शक्ति लोहे के अलावा सभी वस्तुओं को पार कर सकता है, लेकिन लोहे की परत को पार नहीं कर सकता। जब लोहे की वस्तु को चुंबक के पास लाया जाता है तो लोहा स्वयं एक अस्थायी चुंबक बन जाता है। अब इसको हम एक प्रयोग के माध्यम से समझते हैं। ये दो चुंबक हैं, ये आपस में चिपक रहे हैं। अगर हम मैं इसके ध्रुव चेंज कर देता हूँ तो ये आपस में इसको धकेलने लग जाएंगे, मतलब इसको धकेलने लग जाएंगे। तो अब हम इसको एक प्रयोग के माध्यम से ऐसा समझते हैं कि ये एक दूसरे को धक्का मार रहे हैं, अभी नहीं चिपक रहे हैं। इसको मैं इस जगह छोड़ देता हूँ। अगर मैं इस जगह इसके बीच में, दोनों के बीच में अगर ये प्लास्टिक की एक वो है पट्टी जो पीवीसी पाइप की है, अगर इसको मैं बीच में लाता हूँ और अगर मैं अभी इसको अगर इसके नज़दीक लाता हूँ तो अभी भी ये इसको धक्का मार रही है, मतलब इसका जो गुण है वो इसके अंदर से पार हो सकता है, मतलब ये अभी भी इसको धक्का मार रही है। मैं इसको उस चुंबक चुंबक के माध्यम से समझाता हूँ। इसके अंदर क्या है, थोड़ा घूम जाता है ये। ये देखिए, इसके बीच में मैंने ये पट्टी रख दी, लेकिन अभी भी ये इसको पार करके इसको धक्के मार रहे हैं। मतलब ये चुंबक है वो जो भी लोहे के अलावा जो दूसरी वस्तुएं हैं उसको तो वो पार कर सकता है। मतलब ये बीच में हमने ये लगा दी पट्टी, लेकिन फिर भी ये चुंबकत्व इसको पार करके भी इसको धक्का मार रहा है। मतलब चुंबकत्व लोहे की वस्तुओं को अलावा जो वस्तुएं हैं उनको पार कर सकता है। लेकिन अगर लोहे की वस्तु को अगर मैं बीच में लाता हूँ, जैसे मान लीजिए ये इसको धक्का मार रही है, लेकिन ये पट्टी क्या है, लोहे की है, ये लोहे का है, ये चुंबक के चिपक जाता है। अगर मैं इन दोनों के बीच में अगर ये लाता हूँ तो ये दोनों आपस में चिपक जाएंगे, लेकिन अगर मैं इन दोनों को अगर यहाँ से हटा लूँ तो ये एक दूसरे को धक्का मार के निकल जाएंगे। लेकिन अगर मैं वापस इसको इस पट्टी के बीच में लाता हूँ तो ये चिपक जाएंगे। इसका मतलब ये होता है कि लोहा अपनी चुंबकत्व है वो लोहे की वस्तुओं को पार नहीं कर सकता। लेकिन अब आप सोचेंगे कि अगर जो चुंबकत्व अगर लोहे की वस्तुओं को पार नहीं कर सकता, ये फिर ये चिपक क्यों रहे हैं? तो इसका कारण ये है कि चुंबक के संपर्क में अगर लोहा आता है तो जो लोहा है वो खुद एक चुंबक की तरह व्यवहार करने लग जाता है। मतलब ये चुंबक, ये अभी चुंबक नहीं है, सिर्फ लोहा है, लेकिन अगर इसके ऊपर चुंबक को जो अगर चिपका दिया जाए तो अभी ये लोहे की तरह व्यवहार करने लग जाएगा। जैसे ये, ये हमने ये क्लिप रख दी है, ये स्क्रू है, अगर इसको ये, ये देखिए ये चिपकने लग गया क्योंकि ये एक चुंबक की तरह व्यवहार करने लग गया। लेकिन अगर मैं इसको हटा देता हूँ इस चुंबक को तो ये नीचे गिर जाएंगे, अभी नहीं चिपकेंगे। लेकिन अगर ये चुंबक है ना, इसके चिपका ही रखी है तो ये इसके चिपक जाएंगे। तो इस प्रकार चुंबकत्व हमेशा लोहे की वस्तुओं को पार नहीं कर सकता, लेकिन प्लास्टिक की वस्तुओं को या दूसरी वस्तुएं हैं, पेपर वगैरह, इनको पार कर सकता है। और इसका उदाहरण हमने इसके माध्यम से भी समझा था। ये हमने बचपन में जो बुरादे को नचाया भी होगा, आपने भी नचाया होगा। तो ये क्या है, ये इसी का उदाहरण है कि ये इसको पेपर को चुंबकत्व है वो पार कर लेता है, लेकिन उसको पार नहीं कर सकता, ये लोहे की वस्तुओं को पार नहीं कर सकता। और ये हम दस गुण पढ़ चुके हैं। ग्यारहवां और सबसे आखिरी जो गुण है इसका वो ये है कि चुंबक दो प्रकार के होते हैं। कौन से होते हैं? स्थायी चुंबक और एक अस्थायी चुंबक, जिसे विद्युत चुंबक भी कहते हैं। स्थायी चुंबक का मतलब यह है कि ये हमेशा चुंबक ही रहेगा, इसको आप कहीं भी ले जाइए लेकिन ये चुंबक ही रहेगा। ये लोहे की वस्तुओं को अपनी ओर आकर्षित करेगा और हमेशा आकर्षित करेगा जब तक कि इसको अपन हटाए नहीं। लेकिन जो अस्थायी चुंबक है वो एक लोहे की नरम धातु है की छड़ होती है, उससे बनता है और उसमें विद्युत सप्लाई देनी पड़ती है, तब जाके वो चुंबक बनता है। जैसे एक लोहे की रोड है, नरम लोहे की रोड, इसके ऊपर हम वाइंडिंग के द्वारा एक तार लपेट देते हैं ऐसे, और उसके अंदर हम जो सप्लाई देते हैं तो ये चुंबक की तरह व्यवहार करने लग जाता है और ये लोहे की वस्तुओं को अपनी ओर आकर्षित करने लग जाता है जब तक कि इसमें विद्युत सप्लाई रहेगी। लेकिन अगर सप्लाई हटा देते हैं तो ये नॉर्मल लोहे की तरह हो जाता है। तो ये अस्थायी चुंबक है, इसके बारे में हम प्रयोग आगे की वीडियोस में करेंगे। तो आज के लिए इतना ही बस, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, गुड बाय।